मैं कौन हूँ, समझाने की कृपा करें। हमारी बहुत सारी पहचानें हैं और अधिकतर हमारी झूठी पहचान है। हमने बहुत सारे तादाद में बना लिए हैं, लेकिन हमारे अधिकतर तादाद में झूठे हैं। तो आओ पहले अपनी झूठी पहचानों की, अपने झूठे तादात्म्यों की चर्चा करते हैं, फिर तुम्हारे प्रश्न के के उत्तर पर आते हैं कि वास्तव में मैं कौन हूँ। पहला जो अहं तादाद में है, या कह सकते हो जो पहली पहचान है हमारी, वो हमारे अहंकार से है। तो क्या मैं अहंकार हूँ? हमने स्वयं को अब तक नाम और रूप से जाना है। लोग पूछते हैं आप कौन हैं, तो आप अपना नाम बताते हो, मैं स्वयं हूँ, ये मेरा नाम है। और जब अपने को याद करते हो या अपने बारे में या दूसरे भी, जो तुम्हारी पहचान बनती है वो तुम्हारे रूप से बनती है। तो ये नाम और रूप से हम अपने आप को जानते हैं और दूसरे भी नाम और रूप से हमें जानते हैं, लेकिन ये हमारा अहंकार है। वास्तव में ये हमारी पहचान नहीं है। यह नाम हमारा वास्तविक नाम नहीं है। तो माता पिता ने नाम रख दिया, आज कुछ नाम रख दिया, कल जैसे बचपन में पिंटू चिंटू नाम रख देते हैं, फिर स्कूल में जब नाम लिखाते हो तो कोई अलग नाम रख देते हैं। तुम अपने से एफिडेविट करके अपना नाम बदल लो, तो नाम तो बदलता रहता है और रूप भी बदलता है। बचपन में रूप कोई और होता है, जवानी में रूप कोई और होता है, बुढ़ापे में रूप कोई और होता है। तो वास्तव में जो क्षण क्षण बदलता है वो हमारा असली तादाद में कैसे भला हो सकता है। यह रूप हमारा वास्तविक रूप नहीं है, हम यह नाम हमारा वास्तविक नाम नहीं है। हमारी सत्ता नाम और रूप के पार है। जो दूसरी हमारी पहचान है, हम सोचते हैं कि मैं शरीर हूँ, तो क्या मैं शरीर हूँ? ये जो अहंकार के बाद जो दूसरा हमारा तादाद में है वह है शरीर से है। अपने शरीर को फील करो, अनुभव करो अपने शरीर को, और देखोगे शरीर तो चलता है, उठता है, बैठता है, खाता है, पीता है, लेकिन ये कौन है जो शरीर को कमांड दे रहा है कि उठो, चलो, खाना खाओ, पानी पियो? वो कौन है जो शरीर को कमांड दे रहा है? तो निश्चित रूप से हमारे शरीर को जो कमांड देने वाला कमांडर है, हम तो वो हैं जो कमांडर है। शरीर जो कि कमांड के अनुसार यांत्रिक रूप से काम करता है, और वो तो हमारी वास्तविक पहचान नहीं हो सकती। इसलिए अष्टावक्र जनक से कहते हैं, हे जनक, देह हूँ मैं नहीं, देह मेरी नहीं, हे जनक जिसने जाना है योगी वही, देह से तोड़ो तादाद में और देख लो, तुम अभी से सुखी शांत हो मुक्त हो। तो मैं देह नहीं हूँ।
जो तीसरी हमारी पहचान है कि मैं इंद्रियाँ हूँ, इंद्रियाँ हूँ। क्या मैं इंद्रियाँ हूँ? क्या आँख देखती है? आँख तो खिड़की है। कोई अन्य तत्व है, तत्व है जो आँख की खिड़की से देखता है, वह तत्व है बोधमय अंतर आकाश, जो आँख को एक यंत्र की तरह प्रयोग कर रहा है, एक यंत्र की तरह इस्तेमाल कर रहा है। तो वास्तव में हमारी जो पहचान है, जो सही पहचान है, वो चेतन अंतराकाश तो हो सकता है, आँख कैसे हो सकती है? वो चेतन अंतराकाश आँख की खिड़की से देखता है। इस बात को महसूस करो। उसी तरह से कान से हम सुनते हैं, क्या हम कान हैं? लेकिन कान तो वास्तव में कान की खिड़की से सुनने वाला तत्व हमारा अंतराकाश है, इसलिए हम कान कैसे हो सकते हैं जो यंत्र की तरह कोई व्यवहृत कर रहा है। उसी तरह से जिह्वा से हम स्वाद लेते हैं, जिह्वा तो माध्यम है, जिह्वा तो इंस्ट्रूमेंट है। असली जो भोक्ता है, असली जो स्वाद लेने वाला तत्व है, वह तो जीव नहीं है। उसी तरह से नाक है, नाक से हम खुशबू लेते हैं, सुगंध लेते हैं। नाक तो एक यंत्र की तरह उपयोगी हो रहा है, वास्तव में उस सुगंध को फील करने वाला तत्व तो कोई अन्य है। उसी तरह हमारी त्वचा है, त्वचा स्पर्श करती है, लेकिन वास्तव में त्वचा तो यंत्र के रूप में हम व्यवहार में ला रहे हैं। वास्तव में जो स्पर्श करने वाला भोक्ता है वो तत्व तो कोई और है। चौथी पहचान है, क्या मैं प्राण हूँ? क्या तुम प्राण हो? यह श्वास आ रही है, जा रही है, लेकिन तुम देखो क्या ये श्वास उस अंतर आकाश तक जा रही है? क्या उस निराकार को भेद कर रही है? तुम पाओगे ये सांस अंतर आकाश की परिधि तक ही जा पा रही है, उस अंतर आकाश को भेद नहीं पा रही है, उस अंतर आकाश में नहीं जा पा रही है। तो जो परिधि परिधि पर रह जाए, हमारे केंद्र में नहीं जाए, तो भला वो मैं कैसे हो सकता हूँ? तो ये जो सांस लेने वाला जो यंत्र है, जो प्राण है, यह भी मैं नहीं हूँ। तो पांचवी पहचान है, क्या मैं हृदय हूँ? क्या हम अवचेतन हैं? क्योंकि हृदय और अवचेतन सबकॉन्शियस एक ही है, लेकिन हृदय तो भावों का पुंज है। राग की लहरें उठती हैं और शांत हो जाती हैं। जो बनता है और मिटता है, भला वो मैं कैसे हो सकता हूँ? जो मैं हूँ वो तो अमृत तत्व हूँ, तो आज है कल नहीं है, वह तो मैं नहीं हो सकता हूँ। अर्थात मैं हृदय भी नहीं हूँ, मैं अवचेतन या सबकॉन्शियस भी नहीं हूँ। तो फिर जो छठी पहचान है, क्या मैं मन हूँ?
क्या ये जो विचारों का जो समूह है, क्योंकि मन क्या है, ये विचारों का जोड़ है। मन क्या है, ये विचारों का समूह है। तो क्या मैं विचार हूँ? क्या मैं विचारों का समूह हूँ? क्या मन की वृत्तियाँ हूँ? जैसे प्रमाण वृत्ति है, स्मृति वृत्ति है, निंदा वृत्ति है, कल्पना वृत्ति है। तो क्या मैं ये वृत्तियाँ जो स्मृति मेरी है, क्या मैं स्मृति हूँ? या नींद में नींद वृत्ति है, क्या मैं नींद हूँ? निश्चय आप कहोगे कि नहीं। इसी तरह क्या मैं विचार हूँ या विचारों का पुंज हूँ? नहीं, विचारों, ये विचार तो बार बार हैं, विचार तो सतह पर चलते रहते हैं, यह तो मैं नहीं हो सकता, अर्थात मैं मन भी नहीं हूँ। अब तुम्हारे मूल प्रश्न पर आते हैं कि तब मैं कौन हूँ? जब मैं अहंकार नहीं हूँ, शरीर नहीं हूँ, नाम रूप नहीं हूँ, इंद्रियाँ नहीं, प्राण नहीं हूँ, हृदय नहीं हूँ, मन नहीं हूँ, तो आखिर मैं कौन हूँ? अंतर आकाश देखोगे तो अंतर आकाश में नाद गूंज रहा है, वहाँ नूर जगमगा रहा है, वहाँ देखोगे सहस्त्र दल कमल खिला है जिसको आत्मकण कह सकते हो। लेकिन ये नाद हमारे कान नहीं सुन सकते, तो ये नाद कहाँ है? हमारा ये जो नूर अंतर आकाश में है, हमारी आंखें नहीं देख देख सकती, तो नूर का अस्तित्व कहाँ है? वास्तव में ये जो अंतर आकाश है, जहाँ जो नाद से ओतप्रोत है, जो नूर से ओतप्रोत है, जो सहस्त्र दल कमल जहाँ खिला है, जो आत्मकण जिसमें है, वास्तव में मैं वही आकाश हूँ। लेकिन नाद को हमारे कान नहीं सुनते तो सुनता कौन है? नूर को हमारी आंखें नहीं देख सकती तो देखता कौन है? वो है हमारा चेतन अंतराकाश। उसी अंतराकाश में नाद गूंज रहा है, उसी अंतराकाश में नूर जगमगा रहा है, उसी अंतराकाश में आत्मकण है। लेकिन इसको जानता कौन है? इसको जानने वाला चैतन्य भी उसी अंतराकाश में है। इसलिए वास्तव में जो मेरी पहचान है वह है चेतन अंतराकाश, चैतन्य आत्मा। ये हमारी असली पहचान है। मैं हूँ चैतन्य आत्मा, और यही जानना कि मैं हूँ चैतन्य आत्मा, यही आत्मज्ञान है, क्योंकि यही हमारी असली पहचान है। अपने मूल स्वरूप को जान लेना ही Enlightenment है। अपने मूल स्वरूप को पहचान करके मूल स्वरूप के रूप में जीना ही आत्मज्ञान है। इसलिए अष्टावक्र जनक से कहते हैं, एको विशुद्ध बोधोहम, हे जनक मैं विशुद्ध चैतन्य हूँ। एको विशुद्ध बोधोहम इति निश्चय वहनिना, इस निश्चय को आग बना लो। प्रज्वालया अज्ञान गहनम वीत शोको सुखी भव, और इस आग से अज्ञान के जंगल को जला दो और शोक से मुक्त हो जाओ, सुखी हो जाओ, आनंदित हो जाओ। तो यही हमारी पहचान है, मैं हूँ चिन्मय आत्मा। सत्संग को यहीं विराम देते हैं। हरिओम तत्सत। नॉलेज।